नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। मैं हूं मुकुंद और आज हम एक खास चर्चा करने जा रहे हैं। जिस तरीके से कल देश के अंदर दो राज्यों के विधानसभा चुनाव परिणाम आए, उन दोनों ही परिणामों ने देश को एक तरीके से चौंकाया और देश में बड़े-बड़े मीडिया हाउसेस और जो एग्जिट पोल, प्री पोल करने वाली जितनी भी सर्वे कंपनियां थी, उन सारे दावों को धदा बताया और दोनों जगह के परिणाम ने एक तरीके से जो जो भी अनुमान लगाया था उसको पूरी तरह से पलट दिया। और हम आज चर्चा करेंगे जम्मू कश्मीर चुनाव परिणाम जो कल आए हैं, उसने जिस तरीके से क्या संदेश दिया है और इसमें खासतौर से जो इंडिया अलायंस अपोजिशन की पार्टियां थी, चाहे उसमें नेशनल कॉन्फ्रेंस हो, सीपीएम हो, कांग्रेस हो, और इन्होंने चुनाव लड़ा और उनको जो मैंडेट मिला है एक भारी बहुमत के साथ नई सरकार बनाने की तरफ बढ़ रहे हैं वो, क्योंकि इसमें बहुत सारी चुनौतियां थी। LG का गेम था, LG की तरफ से पांच नॉमिनेटेड था, बीजेपी ने कई लोग खुले तौर पर बोलते हैं जो बीजेपी ने घाटी के अंदर अपने आज़ाद उम्मीदवार खड़े करिए या उनको पीछे से समर्थन किया जिससे नेशनल कॉन्फ्रेंस या कांग्रेस का नुकसान हो सके। इन सब के बावजूद जो नतीजे आए हैं वो चौंकाने वाले हैं और वो इंडिया अलायंस के पक्ष में है। इसमें से एक सबसे बड़े प्रमुख चेहरे और कद्दावर नेता है मोहम्मद यूसुफ तारिगामी साहब, जो सीपीएम के सिंबल पर पिछले पांच विधानसभाओं से लगातार चुनाव जीत के आ रहे हैं कुलगांव के अंदर से, और इस बार भी उन्होंने अच्छी खासी संख्या में चुनाव लड़ा लड़ा और जीत के आए हैं। उनको वहां की जनता ने एक बार फिर से विश्वास जताया है जो उनका प्रतिनिधित्व करें। तो तारिगामी साहब आज हमारे साथ बने हुए हैं, उनसे हम चर्चा करेंगे जो ये चुनाव परिणाम क्या मायने हैं और ये देश के लिए क्या संदेश देते हैं और खासकर जम्मू कश्मीर की जनता के लिए ये कितने फायदेमंद होगा और जनता उनसे क्या उम्मीद करे। तारिगामी साहब, न्यूज़ क्लिक में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मोहम्मद यूसुफ तारिगामी साहब, सबसे पहले आपको पांचवी बार लगातार विधायक बनने पर बहुत बहुत बधाई।
शुक्रिया।
सर, आप इस चुनाव नतीजों को कैसे देखते हैं जो जम्मू कश्मीर में आए हैं? चूंकि धारा 370 के बाद पहला विधानसभा चुनाव हुआ है और आप फिर से जीते हैं।
जहां तक जो अभी चुनाव पूरे हो गए असेंबली के लिए, आ, ये कहना जरूरी होगा क्या 2014 में चुनाव हुए थे असेंबली के जम्मू कश्मीर में, और फिर 2018 में असेंबली को भंग किया था गवर्नर ने।
जी।
तब से लेकर आज तक जब से ये शुरुआत हुई है असेंबली चुनाव की, असेंबली नहीं थी। मेरे ख्याल में एक ही खत्ता है पूरे मुल्क में, एक ही रीजन है पूरे मुल्क में जहां असेंबली नहीं थी इतने साल, लगभग छह साल।
और सरकार के दावे भी रहे कि सब कुछ ठीक है, नॉर्मल सी रेस्टोर की है, अमन अमान है, टूरिस्ट टूरिस्ट आ रहे हैं, गहमा गहमी है, डेवलपमेंट है, इन्वेस्टमेंट है, सब कुछ कहा। ये नैरेटिव था सरकार की तरफ से, लेकिन इसके बावजूद भी इलेक्शन असेंबली के करवाना सरकार को मंजूर नहीं था। यहाँ तक कि सुप्रीम कोर्ट को दखल देना पड़ा, रिकमेंड करना पड़ा कि इलेक्शन करवाए जाए जम्मू कश्मीर में। By the end of September उन्होंने डेडलाइन भी मुकर्रर की, तब जाकर यहाँ असेंबली चुनाव का प्रोसेस जो कुछ दिन पहले, दो दिन पहले मुकम्मल हुआ, कल मुकम्मल हुआ। तो ये मेरी नज़र में, हमारी नज़र में, जैसा कि हम सब जानते हैं कि स्पेशल पोजीशन ऑटोनॉमी के बारे में 370 दफा के दायरे के अंदर उसको हटाया गया, स्पेशल स्टेटस, और पूरे मुल्क में ये चर्चा रही बीजेपी की तरफ से कि हमने जो रूट काज है टेररिज्म का, वायलेंस का, उसको हटा दिया। और ये भी कहा कि जब से 370 का खात्मा हुआ तब से हर तरफ गहमा गहमी है, अमन है, सुकून है, कारोबार चल रहा है, लोग लोग खुश हैं। लेकिन ये इस, इस सवाल का जवाब दे नहीं पाए, पूरे मुल्क के अवाम के सामने रख नहीं पाए, न पार्लियामेंट में न पार्लियामेंट से बाहर, कि इस खित्ते को क्यों असेंबली के चुनाव से दूर रखा जा रहा है मुसलसल कई सालों से। और अब जब सुप्रीम कोर्ट ने भी दखल दिया, इसलिए इनके पास, सरकार के पास और कोई ऑप्शन बचा नहीं था चुनाव करने के बगैर, तो चुनावी अमल शुरू किया जो कल पूरा हुआ। हता कि इन्होंने ये चुनाव में शायद याद होगा आ, हमारे लोगों को कि बार बार ये दोहराया कि स्टेटहुड को रेस्टोर किया जाएगा, प्राइम मिनिस्टर की कमिटमेंट है, होम मिनिस्टर का कहना है पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट से बाहर। लेकिन असेंबली के चुनाव शुरू होने से पहले रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट जो बना था, जिसके तहत एक हिस्टोरिक स्टेट को, जिसे डोगरा स्टेट के नाम से जाना जाता है, उसको डाउन ग्रेड किया गया, म्यूनिसिपैलिटी की लेवल पर पहुंचाया गया और इसके दो हिस्से किए गए बगैर किसी बहस के, बगैर किसी रेफरेंस के to the stakeholders, to the legislature, to the civil society, to the media, कोई बहस नहीं, बल्कि उन हालात में इसको डाउनग्रेड किया गया जब यहाँ लॉकडाउन था, जब कम्युनिकेशन की सारे लाइनें इंटरनेट से लेकर टेलीफोन लाइन्स तक बंद पड़ी थी। अमलन कश्मीर को एक जेल खाने खाने में मुंतकिल किया गया, बदल दिया गया। ये एक कहानी है और इस पस मंज़र में ही उन्होंने रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट को पास किया, जिसके नतीजे में 370 का खात्मा और इसके अलावा डाउनग्रेड हुआ, डिवाइड हुआ हमारा ये हिस्टोरिक खित्ता। लेकिन उसके बाद बार बार ये कहते गए, कहते रहे कि रेस्टोर किया जाएगा स्टेटहुड को। लेकिन अभी असम्बली चुनाव के अमल शुरू होने से पहले ही इन्होंने एक बार फिर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट में तरमीम की, दूसरी तरमीम जिसके तहत जो पब्लिक ऑर्डर है उसको तहवील में दिया गया अनइलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव, जो यूनियन का रिप्रेजेंटेटिव है लेफ्टिनेंट गवर्नर। और इसके अलावा posting transfers senior officers IAS IPS इन ऑफिसर्स की तैनाती या तबादले का ये हदूद हद मुकर्रर की गवर्नर के लिए, उनके लिए ही मुनासिब समझा गया, बा अख्तियार बनाया उनको इस मामले में भी। और इसके अलावा एंटी करप्शन ब्यूरो और जो साथ ही साथ एडवोकेट जनरल और उसके मातहत काम करने वाले लॉ ऑफिसर्स, उनकी तैनाती का भी फैसला लेफ्टिनेंट गवर्नर करेंगे, असेंबली की सिफारिश नहीं, या ये जो कैबिनेट बनेगी कैबिनेट के दायरे अख्तियार में नहीं। और मजीद इसके अलावा जो अभी बजट पेश हुआ मुल्क के बारे में यूनियन गवर्नमेंट की तरफ से, उसके साथ ही उन्होंने जम्मू कश्मीर का बजट भी पेश किया, क्योंकि यहाँ असेंबली की मौजूदगी नहीं थी तो उन्होंने बजट पेश किया। उस बजट में एक अजीब बात हुई, पहली बार जो पुलिस के एलोकेशंस हैं वो यूनियन बजट के खाते में रखे गए। यानी दूसरे लफ्जों में जो बजट है पूरा जम्मू कश्मीर का, उस बजट में से पुलिस का बजट को बाइख्तियार बनाया गया, हवाले किया गया यूनियन को, यूनियन गवर्नमेंट को यूनियन के अख्तियार में लाया गया। तो इस वजह से ये आप
जी, ये इस तरीके दिल्ली की तरह एक सिचुएशन होने की तैयारी है, जो अधिकतर पावर्स LG अपने पास रख रहे हैं और जो स्टेट के जो अपने अधिकार थे उसको लगातार कम करने की, LG को मजबूत करने की कोशिश एक की जा रही है जम्मू कश्मीर के अंदर भी, जैसा दिल्ली के अंदर एक बना हुआ है।
नहीं, दिल्ली से भी ज्यादा, मैं भी बताऊंगा, शायद पुलिस का बजट जो है वो यूनियन बजट में नहीं है वहाँ, लेकिन जहां तक जम्मू कश्मीर का पुलिस का बजट है उसको भी यूनियन के तहवील में दिया गया।
अच्छा है।
ये पहली बार हुआ है।
जी।
और कहने का ये मतलब है, ये दोगलापन, ये जो डबल स्टैंडर्ड है सरकार के, कहना कुछ और करना कुछ, यही हम कहना चाहते हैं अपने जो हमारे अवाम हैं पूरे मुल्क में, वो कम से कम इस बात को समझ लें कि हमारे साथ जो सलूक किया जा रहा है ये सिर्फ 370 को ही नहीं, हिस्टोरिक स्टेट को पहले खत्म किया, अब उसको मजीद बेअख्तियार बनाया जा रहा है।
हम्म।
और जो अभी असेंबली के चुनाव हैं उनको भी ये कोशिश कर रहे हैं बेअसर बनाना, और जो कैबिनेट होगी उन उस कैबिनेट को भी ये और ज्यादा उसके इख्तियारात में कमी लाना चाहते हैं। ये जो कर किया जा रहा है, ये कहना कहने का मतलब है।
जी।
और उनका ये नारा कि अमन कायम हुआ, अब स्टेट को रिस्टोर किया जाएगा, वो सिर्फ एक झूठ है और झूठ के सिवा उनके इस नैरेटिव की कोई अहमियत नहीं है। लोगों को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, बहकाया जा रहा है। और इसी वजह से जो आज के चुनाव हुए, जिस माहौल में हुए, वो माहौल एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिचुएशन में ये चुनाव हो रहे हैं।
जी।
और शायद हमारे मुल्क के अवाम को भी और यहाँ के अवाम को भी इतना आ, मेरे ख्याल में खबर तक नहीं कि क्या कुछ पर्दे के पीछे हो रहा है। और लोगों की तवक्कुआत हैं, उम्मीदें हैं बहुत कुछ होने का, रोजगार मिलेगा, ये भी एक बड़ी तवक्को है, ये भी बड़ा सवाल है, स्टेटहुड को रेस्टोर किया जाएगा, ये भी बड़ा सवाल है कि शायद आ, जो हमारा ऑटोनॉमी का दर्जा है उसको भी अज़ बहाल किया जाएगा।
हम्म।
ये सारी बातें मद्देनजर रखते हुए एक चैलेंजिंग सिचुएशन है जो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स हैं।
जी।
लेकिन एक बात सबसे बड़ी अच्छी हुई है कि जो आज तक उन्होंने पार्टियों को तोड़ने का और अपने जो आ, जो एक्सटेंशंस हैं या जो प्रॉक्सीज हैं, पार्टियों को तोड़कर प्रॉक्सीज बना दिए जो उनके आगे पीछे घूमते रहे और उनके हाँ में हाँ मिलाए, बड़े ग्रुप्स उन्होंने बना लिए। इस चुनाव में कुलगाम में भी उन्होंने जमात इस्लामी, जो कि एक अब भी एक बैंड ऑर्गेनाइजेशन है और जिसके बारे में ये कहना मुनासिब होगा कि लगातार उन्होंने 90 से पहले 87 तक बार बार चुनाव में हिस्सेदारी की, लेकिन फिर उसके बाद वो इस नतीजे पर पहुंचे कि चुनावी अमल हिंदुस्तानी आईन के दायरे के अंदर होता है, जो हमें मंजूर नहीं, जो जम्मू कश्मीर के अवाम के हिस्ट्री के खिलाफ है, इतिहास के खिलाफ है और मुफाद के खिलाफ है, इसलिए हम रिजेक्ट करते हैं चुनावी अमल को। जो भी लोग चुनावी अमल में शरीक होंगे वो जम्मू कश्मीर के दुश्मन हैं, जो इस्लाम के दुश्मन हैं, जो मुसलमानों के दुश्मन हैं, ये कहा। और आर्मड स्ट्रगल ही एक रास्ता बचा है आ, मुल्क को, जम्मू कश्मीर को आज़ाद करने का, उनके कहने के मुताबिक हिंदुस्तान के कब्जे को बेदखल करने का वही एक तरीका है, उसी की लेजिटिमेसी ये जमात इस्लामी का कहना था।
जी।
सब जानते हैं, सब जानते हैं, और इसीलिए इस पर पाबंदी भी इस सरकार ने भी आयद की। लेकिन आज यकायक उन्होंने पलटा बदल दिया और उन्होंने ये कहा कि हम इलेक्शन में हिस्सेदारी कर लेंगे। हमें यह एतराज़ नहीं कि कोई इलेक्शन में हिस्सेदारी करे, जब आरएसएस इलेक्शन में हिस्सा लेती है जमात इस्लामिया भी ले ले, लेकिन जमात इस्लामी को जवाब देना होगा जम्मू कश्मीर के अवाम के सामने। पिछले पैंतीस साल जो खून खराबा हुआ, जो जवान मारे गए, मर गए, उनका हिसाब कौन देगा? या तो सरकार को देना होगा या उनको देना होगा जो मुसल्ले जुदोजहद की, जो आर्मड स्ट्रगल की, जो दहशत गर्दी की, कत्ल गारतगरी की वकालत करते आए हैं। उनमें जमात इस्लामिया सफ़े अव्वल में रही है, जो उनका भी मानना है, उनका रिकॉर्ड बता रहा है। और फिर सरकार से भी हमारा ये सवाल है, जो हमने अभी असेंबली चुनाव में दोहराया बार बार, कि एक तरफ जहां तक बीजेपी सरकार का ताल्लुक है, वो इल्जाम देती है नेशनल कॉन्फ्रेंस को, कांग्रेस को, पीडीपी को, सीपीएम को और भी सेकुलर इंडिविजुअल्स को, ग्रुप्स को कि आप अपीजमेंट की पॉलिसी पर गामजन हैं, आप अलाहदगी पसंदों की चापलूसी करते हैं, खुशामदीद खुशामदी करते हैं या उनको हौसला दे रहे हैं और आ, ये गलत है, ये मुल्क के खिलाफ हो रहा है। अगर एक तरफ हमें इल्ज़ाम दिया जा रहा है जो कि गलत है, गलत इल्ज़ाम जिसकी कोई बुनियाद नहीं है, बल्कि हकीकत यह है कि नेशनल कॉन्फ्रेंस के कई बड़े मिनिस्टर, एमएलए मारे गए, कारकुन मारे गए, कांग्रेस के भी मारे गए, पीडीपी और रिलीजियस लीडर्स जो इख्तलाफ रखते थे जमात इस्लामी के साथ वो भी मारे गए, सीपीएम के कई कारकुन, दर्जनों कारकुन मारे गए। ये एक रिकॉर्ड है हमारा।
जी।
लेकिन फिर भी बीजेपी सरकार हमें देशभगत मानने से कतराती है।
जी तारिगामी सर।
वो सर्टिफिकेट देना नहीं चाहते हमें देशभक्ति का, जो उनकी देशभक्ति का नुस्खा हमें चाहिए भी नहीं। लेकिन दूसरी तरफ आज।
हार की माला पहना रहे हैं जमात इस्लामी को। आज तालियाँ बज रही है बीजेपी की तरफ़ से जमात इस्लामिया की हक में और बीजेपी जमात इस्लामी बीजेपी के एजेंडे को, के तारिगामी को, सीपीएम को कुलगाम में हराना है। सब लोग एक साथ मिलकर नाच रहे हैं, डांस कर रहे हैं, ये भी हमारे अवाम देख रहे हैं।
जी जी तारिक, आपने बताया वो तो सबको दिख रहा था, हमको भी दिल्ली में दिख रहा था किस तरह से घाटी के अंदर उन्होंने अपने प्रॉक्सी एक तरीके से पीछे सपोर्ट करते हुए भाजपा ने लड़ाने की कोशिश करी, और लेकिन जनता ने वहाँ इस चीज को समझा और जो घाटी के अंदर जितनी उम्मीद थी उससे अच्छा आपने और आपकी गठबंधन की जो पार्टियाँ थी उन्होंने किया। इसके अलावा जम्मू के अंदर भी जितनी उनको उम्मीद थी उतना बेहतर रिजल्ट नहीं मिला है। मैं सर आपसे वापस चुनाव में जो आप लड़ रहे थे इस बार, संक्षेप में सर आप लोगों ने ऐसे कौन से इस, एक तो 370 का सवाल है, केंद्र सरकार ने जो अन्याय किया है 370 के बाद से जम्मू कश्मीर का वो सवाल था, लेकिन स्थानीय स्तर पर से कौन से सवाल थे जिसका सामना आपको करना पड़ा या चुनाव के दौरान आपने उन्हें उठाए और जनता ने आपका समर्थन किया उस पर?
मैं एक चीज बताऊँगा, हमने मुश्तरका तौर पर, ये सिर्फ हमने नहीं और पार्टियों ने भी, जैसा कि अभी आपने कहा, जो कश्मीर के लोगों ने आज इस असेंबली में अपना फैसला सुनाया, मैं सलाम करता हूँ।
हम्म।
और ये एक मेरे ख्याल में बड़ा तंबे है हुक्मरान जमात के लिए, बीजेपी के लिए, इस सरकार के लिए कि don't take people for granted. मैंने आपको याद होगा जब सितंबर 2019 में सीताराम येचुरी हमारे लीडर यहाँ आए थे मिलने के लिए, फिर सुप्रीम कोर्ट की वसातत से मुझे मिले और बाद में सुप्रीम कोर्ट से ही वो उन्होंने हुक्मनामा लिया मुझे एम्स में ट्रीटमेंट देने के लिए।
हम्म।
बाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस दी हमने दोनों ने, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उस वक्त मैंने कहा था, जब एक शख्स ने, एक सीनियर जर्नलिस्ट ने पूछा कि प्रोटेस्ट क्यों नहीं होते, मैंने कहा have you ever reported any protest from Tihar jail in your career? और क्या आप समझते हैं क्या जो सिचुएशन बनी है वहां जम्मू कश्मीर में, वहां एहतजाज की कोई गुंजाइश है? एहतजाज वहां होता है जहां कुछ अधिकार हो लोगों को, जहां कुछ साँसें लेने की कम से कम उनको इख्तियार हो, घूम फिरने के, जहां इंटरनेट तक बंद है, जहां और जो टेलीफोन लाइनें काट दी गई है, जहां बीमार और डॉक्टर के दरमियान कोई रिश्ता बचा नहीं है, वहां आप ये तवक्को रखते हैं कि वहाँ एहतजाज होगा। और फिर मैंने कहा डोंट टेक फॉर ग्रांटेड कि साइलेंस को आप एक्सेप्टेंस ना समझे।
जी।
जो खामोशी है उसको रजामंदी से ताबीर करना गलती होगी। वो कल चुनाव में कश्मीर के अवाम ने साबित किया कि खामोश हम ज़रूर है, लेकिन ये न समझना कि हमने आपके हर बात को, हर गुनाह को कबूल किया है।
दिखा दिया।
जब वो मौका मिला, अपॉर्चुनिटी मिली, ऑप्शन मिला, पूरी ताकत से इस्तेमाल किया और गहमा गहमी रही। घरों से जो भी जो भी वोट डालने की उम्र तक पहुंचे हैं सब लोग, बुजुर्ग या बच्चे या ये जो हमारी बहनें हैं, वो निकली और वोट का इस्तेमाल किया। वोट का इस्तेमाल इसलिए किया ज़्यादा तादाद में क्योंकि और कोई ऑप्शन बचा नहीं, प्रोटेस्ट का ऑप्शन नहीं, अखबारों में कोई खबर छपे जो सरकार की मर्जी के खिलाफ हो वो जगह नहीं, मुलाजिमों को एसोसिएशन बनाने का अधिकार नहीं, कई अखबार वाले अब भी जेलों में हैं।
जी। हम्म। हम्म।
तो इस वजह से कल के चुनाव ने ये फैसला किया क्या खामोशी रजामंदी नहीं। जब मौका मिला उन्होंने कहा, वो जो उनके प्रॉक्सीज भी हैं, प्रॉक्सीज चहेते जमात इस्लामिया हो या इंजीनियर रशीद हो या और जो अवामी पार्टी हो या जो और लोग हैं, सबके सब हार गए, बुरी तरह हार गए। और यहाँ पर एक बार फिर हमें यकीन होता है जब लोग बोलते हैं, बहुत पहले कहा था फैज़ अहमद फैज़ ने, शायद ऐसी सूरत हाल से गुजर रहे थे वो, बोल के लब आज़ाद है तेरे, बोल के सच जिंदा है अब तक।
जी सर।
शायद जब वक्त आता है बोलने का, लोग बोलते हैं और पूरे जोर से बोलते हैं। आपने जम्मू के बारे में कहा, ये हमारी बदकिस्मती है कि यहाँ आज तक इस सरकार की कोशिश रही है जम्मू कश्मीर लद्दाख को एक लेबोरेटरी बनाया है अपनी गलत सियासत का। इन्होंने नैरेटिव जो बिल्ड किया है, वो नैरेटिव जहां एक अलग किस्म का कश्मीर में, वहां जम्मू में ये किया है कि अगर आज आप आ, कश्मीर के साथ मिल गए, कश्मीरियों के दोन आप अलायंस में आ गए, एक साथ मिलकर आप रहन सहन कर ले या लड़ाई लड़े या सियासत करे, आपको नुकसान होगा। प्राइम मिनिस्टर तक ने, बड़े लोगों ने जम्मू में आकर कहा,
जी, वो जम्मू और कश्मीर को अलग अलग दो हिस्सों में बांटने की कोशिश है।
दो हिस्सों में बांटने का उनका पुराना नुस्खा है आरएसएस का। और मैंने असेंबली में 2003 में रेजोल्यूशन भी लाया कि आरएसएस ने जब कुरुक्षेत्र में एक रेजोल्यूशन लाया था टुकड़े करने का, उसको लेकर मैंने रेजोल्यूशन लाया था ऐसा ना हो, जिसको असेंबली ने मंजूर किया, लेकिन उस रेजोल्यूशन की परवाह तो क्या, आईन की परवाह नहीं की सरकार ने, और हमारे जम्मू कश्मीर को दो हिस्सों में तोड़ दिया, लद्दाख अलग। लेकिन ये भी याद दिलाऊंगा, लेह वालों ने उस वक्त कुछ आ, रजामंदी का इजहार किया था, कुछ सेलिब्रेट भी किया था, लेकिन आज लद्दाख वाले सड़कों पर हैं, कश्मीरी सड़कों पर आए वोट डालने के लिए, एहतजाज करने के लिए नहीं।
जी, जश्न मनाने की तस्वीरें आई थी। जी।
अभी जम्मू कश्मीर के लोग, कश्मीर के लोग दिल्ली नहीं आए, लेकिन हमारे एनवायरमेंटलिस्ट करगिल, लद्दाख एक साथ मिलकर आ गए हैं एहतजाज करने के लिए। हमें वो कश्मीर, जम्मू कश्मीर वापस ठीक था, इसकी नस्बत जो आज हमारे साथ सलूक किया जा रहा है, लोगों की विजडम है, सलाम करता हूं मैं।
जी। जी, सोना सोचू कभी दिल्ली आए थे और दिल्ली में उनको प्रदर्शन की जगह नहीं मिली और उनके साथ अभी भी हमारी भी बातचीत हुई तो अभी भी वो लद्दाख हाउस के अंदर ही उनको रखा गया है, बाहर निकलने की परमिशन नहीं मिल रही है। ये एक स्थिति है।
This is the gift for every citizen, even those citizen जिन्होंने कभी उनके हाँ में हाँ मिलाई थी।
जी।
अरे साहब, और हमारे लोग, लेह के लोग, करगिल के लोग अपनी एक्सपीरियंस से सीख रहे हैं और हमें उम्मीद है कि अगर आज जम्मू में कुछ इन्होंने गलत फहमियां पैदा की है, लेकिन तजुर्बे की बुनियाद पर हमारे जम्मू के अवाम भी धीरे धीरे समझ आएंगे कि एक साथ मिलकर अपने हुकूक की बहाली का मुतालबा करना होगा, एक साथ मिलकर रोजगार के मौके तलाश करने होंगे, एक साथ मिलकर इस सरकार को जवाबदेह, अकाउंटेबल बनाना होगा, तब जाकर जम्मू के लोगों का फायदा है, कश्मीर के लोगों का फायदा है।
हम्म।
अलग अलग लड़ाई में रहकर एक दूसरे के खिलाफ खड़े होकर जम्मू भी घाटे में रहेगा, कश्मीर भी घाटे में रहेगा। ये मेरे ख्याल में हम सब के लिए तजुर्बा है।
जी तारिक, आखिरी में जो आपने शुरुआत में अपनी बातचीत में कहा था, जो इस सरकार ने जिस तरह से जम्मू कश्मीर के अधिकारों को लगातार कम करने की कोशिश करी है, एक तरह से LG राज चलाने की कोशिश, चुनाव हालांकि उसे सुप्रीम कोर्ट के दबाव में कराना पड़ा, लेकिन अभी भी पांच नॉमिनेटेड मेंबर LG को ही अपॉइंट करने हैं, उससे विधानसभा की तस्वीर बदलने की कोशिश वो लोग कर रहे थे। हालांकि जनता ने इतना बड़ा मैंडेट आप लोगों को दिया है जो वो बहुत उसको जनता ने साइडलाइन कर दिया है, लेकिन इसके बावजूद जो आपके नए गठबंधन की सरकार बनेगी और जिस तरह के वादे आप लोग करके आए हैं, जो पूर्ण राज्य की बहाली का सवाल हो या 370 की वापसी का हो या इसके अलावा तमाम जनता से जुड़े सवाल हैं, तो नई सरकार के लिए इस परिस्थितियों में कितनी बड़ी चुनौती होगी?
उस पर शक की बात नहीं है कि जहां तक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ताल्लुक है, बीजेपी का ताल्लुक है, या उनके जो नॉमिनीज हैं यहाँ जम्मू कश्मीर में, उनकी कोशिश रहेगी क्या हमारे इख्तियारात सलब ही रहे। उनकी कोशिश रहेगी कि हमें आ, वो हुकूक वापस न मिले जिनकी हम मांग करते आए हैं, जिनकी मांग आज लेह करगिल वाले कर रहे हैं और कल आने वाले कल जम्मू में कश्मीर में एक साथ मिलकर कहेंगे हमें स्टेटहुड दे दो, पूरा स्टेटहुड दे दो, हमें गवर्नर नहीं चाहिए अख्तियार हमें असम्बली को बा अख्तियार बना लो, हमें कैबिनेट को अख्तियार बन बना दो, ताकि यहाँ के रोज़गार के बारे में कुछ सोचा जाए, यहाँ के कारोबार के बारे में सोचा जाए, या डेमोक्रेटिक राइट्स के बारे में सोचा जाए। ऐसा होगा। अड़चने हैं, कठिनाइयाँ रहेंगी, वो इस सरकार का ढंग है, ऐसा ही तरीका ही ऐसा, लेकिन धीरे धीरे हमारे मुल्क में भी आवाज़ें उठ रही हैं और हम अकेले नहीं रहेंगे इस मैदान में, एक साथ मिलकर लड़ाई लड़ेंगे अपने कॉन्स्टिट्यूशनल ऑर्डर को रिस्टोर करने के लिए, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स की बहाली के लिए, अपने लाइवलीहुड के डिफेंस में यहाँ चर्चा कर लेंगे असेंबली में।
जी।
माना कि कुछ लोग आज उनके दायरे असर में हैं, लेकिन उनको भी जवाबदेह बनना होगा अपने अवाम के सामने। शायद हमें उम्मीद है हम भी कोशिश कर लेंगे एक साथ मिलकर। हम यही चाहेंगे कि ज़िंदा रहने के लिए हमें डिग्निटी के साथ साँसें लेने का अधिकार भी मिले। ये जम्मू के लिए भी ज़रूरी है और हमारे लिए भी ज़रूरी।
मेरे के लिए तारिगामी साहब आखिरी में एक सवाल, एक तो कल आपका वीडियो एक सोशल मीडिया पे चल रहा था जो कि बहुत ही पावरफुल है, जिसमें आप कह रहे हैं कुलगांव जीत गया, कश्मीर जीत गया, जनता से आप संबोधित कर रहे थे। तो पहला तो इस चुनावी नतीजे के बाद आपके कॉन्स्टिट्यूएंसी की जनता या जम्मू कश्मीर की जनता आपसे क्या उम्मीद करे एक प्रतिनिधि के तौर पर, आप उनके लिए किस तरह से, क्योंकि जनता का विश्वास आप पे है तभी आप पांच बार लगातार चुनाव जीतते आए। दूसरी तरफ जिस तरह के सेपरेट, जिसको पहले अलगाववादी थे और बीजेपी ने एक तरह से अपने प्रॉक्सी के तौर पर उतारा और वो भी ठीक ठाक वोट लेते दिखे आपके उसमें भी मेरे ख्याल से दूसरे नंबर पर एक इंडिपेंडेंट कैंडिडेट ही रहे। तो ये जो दो चुनौतियां हैं दो तरफा, एक तरफ जहां समाज में अलगाव करने की कोशिश भाजपा कर रही है और एक आप लोगों के सामने नई परिस्थितियों में जनता के लिए काम करना, ये दोनों चीजें आपके लिए क्या जनता उम्मीद करे इस सब के बीच में आपसे?
उम्मीद है कि एक बड़ा चैलेंज है हमारे सामने, जो भी जिनका इंतखाब हुआ, जो ख़ास तौर पर अलायंस के साथ, नेशनल कॉन्फ्रेंस, कांग्रेस, सीपीएम के अलायंस के साथ जुड़े हुए हमारे लेजिस्लेचर्स हैं, और बल्कि वो भी जो जम्मू में कुछ लोग बीजेपी के साथ हैं, उनके सामने भी ये चैलेंजेस हैं।
जी।
बहरहाल लोग तो ये चाहेंगे बेहतरी आ जाए, कितनी देर तक वो भटकते रहे, ये एक कॉमन कॉमन कॉमनैलिटी रहेगी। वो जो हमारे अर्जेस हैं जम्मू के आवाम के, वो भी बेहतर ज़िंदगी चाहेंगे, कश्मीर के लोग भी बेहतर ज़िंदगी चाहेंगे, और उसके लिए मेरे ख्याल में बड़ी अपॉर्चुनिटी यही है कि असेंबली मिली है हमें, लेजिस्लेचर में जाने का मौका मिला जो आज तक इस सरकार की वजह से 2014 में चुनाव हुए, 10 साल के बाद अब चुनाव हुए, ये तो कहीं नहीं हुआ आज तक, पहली बार कश्मीर में हुआ, जम्मू कश्मीर में हुआ। और बहरहाल हम आ, ये जो अपॉर्चुनिटी हमें मिली है इसका पूरा पूरा फायदा उठाएंगे और एक साथ मिलकर आवाज बुलंद कर लेंगे। और हमें ये भी उम्मीद है कि अगर सरकार की तरफ से नहीं लेकिन मुल्क के अवाम से, जमहूरी कुव्वतों से, सेकुलर कुव्वतों से वो हमारी बात को सुनेंगे और हम अपना मुकदमा उनके सामने भी रख लेंगे। आ, इस उम्मीद के साथ कि अगर सरकार न सही लेकिन उनका हौसला मिलेगा तो हम मुसलसल कोशिश कोशिश करते रहेंगे ताकि बेहतरी आ जाए हालात में, यहाँ सुख शांति पैदा हो और एक आगे बढ़ने का रास्ता मिले, तरक्की के रास्ते पर डेवलपमेंट हो, हारमोनी हो और साथ ही साथ अमन अमान हो। ये हमारे बुनियादी इश्यूज है। आ, हमें उम्मीद है क्या मसला रास्ता कठिन है लेकिन कठिनाइयां हमने आज तक बहुत सारी देखी है और भी देख लेंगे, सामना कर लेंगे और रास्ता तलाश कर लेंगे ताकि हमारे आवाम को कुछ तो राहत मिले, कुछ तो जीने का अधिकार मिले। हमें उम्मीद है कि आपकी वसातत से आप जैसे कलमकार, आप जैसे मीडिया पर्सनल चैनल्स हमारी मदद कर लेंगे इस बात को पहुंचाने में और वक्त आएगा जब इस सरकार को जवाब दे होना पड़ेगा मुल्क के अवाम के सामने, जम्मू कश्मीर के अवाम के सामने।
बहरहाल मुख्यमंत्री कौन बन रहा है और क्या तारिगामी नई कैबिनेट के अंदर मंत्री बनेंगे?
ये सवाल मेरे ख्याल में अभी कबल अज़ वक्त है, लेकिन मुख्यमंत्री तो लाजमी तौर पर नेशनल कॉन्फ्रेंस की तरफ से ही होगा। बड़ी पार्टी उभर कर आई है आ, सामने, तो वो तो शायद मेरे ख्याल में जाहिर ही है।
जी।
रहा सवाल मेरा कैबिनेट में जाने का न जाने का, अभी मुझे मैंडेट मिला है असेंबली में जाने का, आने वाले कल में फिर मिलेंगे, बात कर लेंगे इस सवाल को लेकर कि आगे क्या कुछ अपॉर्चुनिटीज रहेंगी हमारे लिए ताकि आवाम की खिदमत हो।
हम्म। हम्म। बहुत बहुत शुक्रिया तारिगामी साहब, आपने अपने बिजी समय में से हमें इतना समय दिया उसके लिए। जैसा कि आपने तारिगामी साहब से चर्चा में सुना, वो ये एक सिर्फ आम विधानसभा चुनाव के परिणाम की तरह नहीं देख सकते जम्मू कश्मीर में, क्योंकि पिछले दस सालों में उस राज्य के साथ जो हुआ, उस राज्य का किस तरीके से दो हिस्सों में बांटा गया और उसके अंदर किस तरीके से भाजपा ने केंद्र के दखल से वहाँ हिंदू मुस्लिम राजनीति बांटने की कोशिश करी, जम्मू कश्मीर को दो अलग हिस्सों में बांटने की कोशिश करी, लेकिन कल के चुनाव परिणामों ने बता दिया जो वहाँ फिलहाल अभी नफरत की राजनीति के लिए कोई जगह नहीं है। जनता ने क्लियर कट मैंडेट दिया है और ये जो आशंका जताई जा रही थी, जो पांच गैर चुने हुए प्रतिनिधि जिसे LG नॉमिनेटेड करेंगे, उसके आने से विधानसभा गणित बिगड़ सकता है। इस संभावनाओं को भी जम्मू कश्मीर की जनता ने खारिज कर दिया और जो वहाँ पे कश्मीर के अंदर वोट बंटवारे की कोशिश करने कोशिश हुई थी, उसको भी जनता ने नकारा और सीधा मैंडेट दिया है। और तारिगामी साहब ने अपनी बातचीत में साफ कहा, जो ये जो चुनाव परिणाम है ये जनता ने दिखाया है। बोलने का मौका जब आया, जब उनको करने का मौका आया, उन्होंने दिखा दिया जनता किसके साथ है। अभी के लिए बस इतना ही, देखते रहिए न्यूज़ क्लिक। बहुत बहुत धन्यवाद।